नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RS बाबा पर। पाकिस्तान को एक जबरदस्त झटका लगा है। एक हिंदी में कहावत है कि जिस दिन सिर मुंडवाए उसी दिन ओले पड़ गए। पाकिस्तान अपनी पलकें बिछाए बैठा था सऊदी अरब की एक कंपनी सऊदी aramco के लिए, क्योंकि वो पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह के अंदर एक जबरदस्त refinery लगाने वाली थी, जो कि विश्व की तीसरी सबसे बड़ी refinery हो सकती थी। लेकिन हाल ही के अंदर एक नोटिस जारी हुआ और पाकिस्तान के अंदर वो जो refinery लगने वाली थी उसको कैंसिल कर दिया गया। ये जो refinery थी वो 10 अरब डॉलर की थी, जो कि अब पूरी तरीके से कैंसिल हो चुकी है। क्या कारण है इसके पीछे और वाकई में क्या पाकिस्तान को एक जबरदस्त झटका लगा है? आप लोगों को पता होगा कि पहले से ही पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था जो है वो गर्त के अंदर जा रही है, क्योंकि अभी केयर टेकर जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो उस व्यवस्था को नहीं संभाल पा रहे हैं, क्योंकि उनका ज्ञान और अनुभव काफी कम है। इसीलिए उन्होंने अपने बड़े भाई, बड़े भ्राताश्री जो है उनको बाहर से बुलाया है कि आइए और संभालिए। चलिए देखते हैं कि आखिरकार पाकिस्तान के अंदर हुआ क्या है, क्या कारण है, क्या वजह है जिसके कारण से सऊदी अरब की इस कंपनी ने अपने हाथ जो है वो पीछे आखिरकार खींच ही लिए हैं। आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि Saudi Aramco is getting cold feet, मतलब अपने कदम जो है वो बहुत धीमे कर दिए हैं 10 अरब बिलियन ग्वादर refinery के लिए। आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि ये जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनके हेलमेट के ऊपर एक निशान जो है आप लोग देख सकते हैं। ये निशान जो है वो 1933 के अंदर स्थापित सऊदी अरब बेस एक कंपनी है जिसका नाम है aramco. ये जो aramco कंपनी है ये पहले सरकार के शेयर्स के अधीन जो है वो काम करती थी, लेकिन हाल ही के अंदर एक इंडिपेंडेंट कंपनी घोषित की गई और उसके बाद में इसके डिसीजन जो थे वो भी इंडिपेंडेंट, मतलब स्वतंत्र रूप से लिए जाने लगे। इसके बाद में पाकिस्तान ने जब सऊदी अरब की गवर्नमेंट से ये पूछा कि भाई हमारा ये जो प्रोजेक्ट है आपने कैंसिल क्यों कर दिया है, इसके जवाब में सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने ये कहा हमारा इसके अंदर कोई भी हाथ नहीं है, जिस कंपनी से आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 2018 के अंदर वो कंपनी अब अपने डिसीजंस इंडिपेंडेंट लेती है, स्वतंत्र रूप से लेती है, हमारी उसके अंदर कोई भी दखलंदाजी नहीं है। आप लोग इस चीज को ऐसे समझिए कि भारत के अंदर एक रिलायंस कंपनी काम करती है जो कि refinery के क्षेत्र में भी काम करती है। अगर मान लीजिए कि किसी भी देश के अंदर वो अपना एक प्लांट एस्टेब्लिश करती है तो वो स्वतंत्र रूप से कर सकती है, इसमें गवर्नमेंट का कोई भी शेयर नहीं होता है, उसके लिए भारत सरकार जो है वो उत्तरदायी नहीं होती है। ये ग्वादर जो oil सिटी है इसको डेवलप किया जा रहा था, मतलब बहुत सारे जो देश हैं वो यहां पे इंटरेस्टेड थे, जिसमें UAE, Saudi Arab, Kuwait, Iran, Oman, Saudi Sudan और इराक जैसे देश जो हैं यहां पर ऑलरेडी refinery जो है वो स्थापित कर चुके हैं। सऊदी अरब की एक कंपनी जो है उसने हाल ही के अंदर अपने हाथ जो है वो पीछे खींच लिए हैं। अगर ये refinery भी कंप्लीट होती तो फिर हम लोग देख सकते हैं कि विश्व की थर्ड बिगेस्ट oil refinery जो है ये कहलाती। लेकिन अब ये जो प्रोजेक्ट है, मतलब पूरा सपना जो है वो अब सपना ही बनकर रह जाएगा पाकिस्तान के लिए। आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि अगर ये इंस्टॉल होती तो one of the largest oil refinery जो है ये कहलाती ग्वादर बंदरगाह के ऊपर। सबसे पहले आप लोग इस मैप पर जो है वो ध्यान से देखिएगा, यहां पर दो बंदरगाह आप लोग को दिखाई दे रहे हैं, एक तो है चाबहार बंदरगाह, एक है ग्वादर बंदरगाह। ग्वादर बंदरगाह जो है वो पाकिस्तान के दक्षिण क्षेत्र के अंदर स्थित है, जिसको चाइना के द्वारा डेवलप किया गया है। चाइना ने यहां पर रोड, इसके साथ में यहां पर जो है रेलवे लाइंस, कई सारे यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो लगाए हैं। हाल ही में आप लोग को पता होगा कि इंडिया के द्वारा ये जो आप लोग पोर्ट देख रहे हैं चाबहार पोर्ट, यहां पर जितनी भी रेलवे लाइंस बिछाई जा रही थी इसका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो समाप्त कर दिया गया था, जो कि ईरान के दक्षिणी यानी कि दक्षिण पश्चिम के अंदर जो है, दक्षिण पूर्व के अंदर ये स्थित है। और हाल ही के अंदर भारत के द्वारा चाबहार बंदरगाह से अफगानिस्तान के अंदर गेहूं के खेप जो है वो भी भिजवाई गई थी। इंडिया ने वहां पर रेलवे लाइंस बिछाई है, वहां पर सड़कों का निर्माण किया है, वहां पर रोड लाइट्स लगवाई हैं, मतलब पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसके लिए पैसा खर्च किया है। चाबहार बंदरगाह पर जो है वो ईरान के अंदर स्थित है। वैसा ही ग्वादर बंदरगाह पर चाइना का इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है। तो सीधे बात तो आप लोगों को यह समझ में आ चुकी है कि अगर ग्वादर बंदरगाह पर कोई भी oil refinery अगर लगती है तो चाइना का उसमें इन्वॉल्वमेंट जो है वो निश्चित तौर पर आप लोग देख सकते हैं। आप लोग इस आर्टिकल से भी इसका अज्यूम लगा सकते हैं कि Saudi Arabia eyeing partnership with China in Pakistan refinery project, मतलब चाइना की तरफ आखिरकार उसका झुकाव है क्यों। aramco जो कंपनी है उसकी स्थापना 1933 के अंदर सऊदी अरब के अंदर की गई थी। उसका यह मानना है कि ग्वादर बंदरगाह पर जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंजीनियरिंग की अगर हम लोग बात करें, प्रोक्योरमेंट की अगर हम लोग बात करें, कंस्ट्रक्शन की अगर बात करें, तो इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया है चाइना के साथ में। और चाइना का यानी कि चाइना केवल एक इकलौता नहीं है, चाइना का बैंक ऑफ चाइना जो है वो इसके साथ में मिला हुआ है, और सिनोपेक जो कि एक कंपनी है, चाइना बेस्ड कंपनी है, वो भी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर चुकी थी सऊदी अरेबिया की aramco कंपनी के साथ में। लेकिन उस कंपनी ने हाल ही में यह कह दिया कि हम जो है इसमें और इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, हम इसमें जो है कोई भी इंटरेस्ट नहीं रखते हैं। पाकिस्तान हर दिन जो है वो 3 लाख बैरल क्रूड oil जो है वो रिफाइन कर सकता था। देखिए क्रूड oil क्या होता है कि क्रूड oil के अंदर गैसेस भी मिक्स होती हैं, जैसे बहुत सारे आप लोग देखते हैं कि ग्लिसरीन वगैरह पूरा का पूरा एक कॉम्बिनेशन होता है जिसके अंदर से हमको पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है वो बाहर निकालने पड़ते हैं, रिफाइन करने पड़ते हैं। मुनाफे में 25 साल तक 7.5% देने का वादा भी जो है वो किसने किया था, वो किया था पाकिस्तान ने, क्योंकि सऊदी अरब ने ये कहा था कि ये एक हम लोग ग्रीन refinery जो है वो डेवलप करेंगे और इसके तहत अगर कोई भी मुनाफा होता है तो पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरेबिया को 7.5% जो है मुनाफे में से देगा। इसके साथ में ही टैक्स से 20 साल तक के लिए भी जो है वो छूट दी जाएगी सऊदी अरेबिया की इस कंपनी को। लेकिन फिर भी पाकिस्तान ने जो पलकें बिछाई थी वो पूरा का पूरा जो है वो समाप्त हो चुका है। कंपनी का नया मैनेजमेंट से क्या मतलब है, हाल ही के अंदर aramco जो है वो एक इंडिपेंडेंट कंपनी बनी है, स्वतंत्र रूप से कंपनी बनी है, जिसमें अब सऊदी अरब की कोई भी जो है वो दखलंदाजी नहीं है।
उसने कहा कि बिजनेस जो है वो मुनाफे वाला नहीं है, हम लोग ज्यादा लंबे समय तक मुनाफा जो है इसमें बिजनेस नहीं कर पाएंगे, अपनी हिस्सेदारी 90 करोड़ डॉलर से जो है वो ज्यादा नहीं रखेंगे। 90 करोड़ डॉलर मतलब पाकिस्तान के अंदर ग्वादर बंदरगाह पर कुल 10 अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट होने वाला था। 10 अरब डॉलर जो है इतना इन्वेस्टमेंट होने वाला था। मतलब ये जो रकम आप लोग देख रहे हैं इसको 10 से गुना कर दीजिए, उसका यानी कि 10वां भाग जो है, इसका 10वां भाग अब जो है उस कंपनी ने कर दिया, मतलब ना के बराबर। अगर हम लोग कहें कि किसी देश के अंदर हम लोग 100 रुपए इन्वेस्टमेंट करने के लिए जा रहे हैं और बाद में हम लोग पलट जाएं कि नहीं हम लोग तो 10 रुपए ही इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो ये मान के चलिए कि 100 रुपए के सामने 10 रुपए की कोई कीमत नहीं है। इसीलिए ये जो डील है वो लगभग लगभग अब समाप्त होती हुई दिखाई दे रही है। कुल बजट जो है वो 10 अरब डॉलर का था। aramco अब जो है केवल 30% इसमें इन्वेस्टमेंट करने की बात कर रही है, वो करेगी नहीं, केवल बात कर रही है। लेकिन अभी भी आधा इन्वेस्टमेंट जो है वो पाकिस्तान सरकार को करना पड़ेगा। चीन के प्राइवेट बैंक से लोन भी उसको लेना पड़ेगा। मतलब पाकिस्तान के ऊपर धीरे धीरे बर्डन और बढ़ता जाएगा, पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो और ज्यादा डाउनफॉल पर होती जाएगी। मई 2023 की बात करें तो एक रिपोर्ट है यूएस एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन, उसके अनुसार पाकिस्तान जो है वो 83 बैरल जो है पर डे crude oil का प्रोडक्शन करता है। अगर हम लोग इंडिया के हिसाब से इसको देखें तो मई 2023 के अंदर ये इससे कितना ज्यादा है आप लोग देख सकते हैं, 620.25 बैरल पर डे जो है भारत के अंदर oil, crude oil जो है वो प्रोडक्शन होता है। अगर हम लोग पाकिस्तान को देखें तो 53 जो है 53 रैंक है पूरे विश्व के अंदर क्रूड oil के प्रोडक्शन के अंदर। पाकिस्तान के अंदर 9 billion barrel of petroleum and oil reserves हैं, जबकि 105 ट्रिलियन क्यूबिक फीट जो है वो नेचुरल गैस के रिजर्व्स पाकिस्तान के अंदर हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर नेचुरल रिसोर्सेज होने के कारण भी उसकी जो इकोनॉमी है वो काफी डाउन है। आप लोग इसको इस एग्जांपल से समझ सकते हैं कि अब अफ्रीका के बहुत सारे देश ऐसे हैं जिसके पास में मिनरल्स काफी सारे हैं, लेकिन माइनिंग करने के लिए उनके पास में टेक्नोलॉजी नहीं है, उनके पास में पैसा नहीं है, इसीलिए वो देश जो है वो पिछड़े हुए हैं। यही हालात जो है वो पाकिस्तान के साथ में भी है। पाकिस्तान के पास में मिनरल्स काफी हैं, लेकिन वहां पर उनका प्रोडक्शन करने के लिए, माइनिंग करने के लिए उसके पास में टेक्नोलॉजी और पैसा नहीं है। पाकिस्तान के अंदर मेनली 5 refinery जो है वो सबसे ज्यादा फेमस है, जो कि 4,50,000 बैरल जो है क्रूड oil पर डे उसको रिफाइन करती है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो कंपनी है वो है सेनरगीको पीके लिमिटेड, जो कि बलूचिस्तान प्रोविंस के अंदर स्थित है। पाकिस्तान की जो 4 प्रोविंस हैं उसमें से एक प्रोविंस है बलूचिस्तान, वहां पर यह स्थित है, जो कि क्रूड oil जो है इसको रिफाइन करती है। तो पाकिस्तान के हाथ से अब ये प्रोजेक्ट जो है पूरी तरीके से फिसल चुका है। पाकिस्तान के हालात जो है वो और गीर और गंभीर होने वाले हैं। मतलब वहां की जो केयर टेकर सरकार अभी चल रही है, हो सकता है कि वो भी अब संभल नहीं पाए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि सरकार जब भी पैसा खर्च करती है तो इन बड़े बड़े प्रोजेक्ट से ही पैसा आता है, लेकिन सरकार के पास में अब जो है वो धीरे धीरे और गिरावट होती चली जाएगी। I hope आप लोगों को इन टॉपिक से काफी हेल्प मिलती होगी। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपकी नॉलेज जो है वो एनरिच हो रही है, आपको लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं। आप हमारे जूनियर अकाउंटेंट के एडवांस वीडियो कोर्स के साथ में जुड़ सकते हैं। आपको इसके साथ में पेपर 1 और पेपर 2 की टेस्ट सीरीज जो है वो भी बिल्कुल फ्री दी जाती है। 999 के अंदर आप लोग के लिए कोर्स अवेलेबल है। पीडीएफ जो है वो भी आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेगी, लेकिन अगर आप लोग चाहें तो पेपर 1 और पेपर 2 की टेस्ट सीरीज अलग से भी ले सकते हैं। Topic wise test series available है। एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिएगा, RS Baba Deepak sir, वहां पर टेलीग्राम चैनल है, जरूर ज्वाइन कीजिएगा, दीपक सर ऑफिशियल और RS Baba Deepak sir. Join करने के बाद आप लोगों को क्विज जो है वहां पर अटेम्प्ट करने के लिए मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, लेकिन एक बेहतरीन कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा कि क्या वाकई में आप लोग ऐसे लेक्चर्स को पसंद कर रहे हैं जो कि करंट अफेयर से रिलेट करते हैं। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, thank you, जय हिंद।